मराठा भारत भूमी के वो योधा जिन के लिए उनका धर्ब और कर उनकी वीर्दा है गृत्ध में दिखाई गई शूर्ताने लिमें देश्वा के चचने भाई श्रीमंत सदाशियु रवभाव का अभिनेंदन किया जाता है जाहोते अमला मैंने सुनाएं जब पेश्वा अकेले मोहिब पर जाते हैं तो एक मस्तानी के साथ लोडते हैं मेरे जीवन तुम ही हो और तुम ही रहो के लिए शस्री पूजन के सभ़े आपने पेश्वा तलवर सदाशित को क्यों दी सदाशित हर कदम हमेशा मराथा सामराजे के हिट में ही रहा है आज हम पूरे हिंदोस्तान के शासक बन गए हैं मराथों के खलाफ जाने वाला कोई है ही नहीं इस सर्जमीन पर एक है जहाँ पना एहमद शाब दाली अब दाली के आने का बतलब है? पूरे हिंदोस्तान पर आख़आ इस बार एक लाग के फोज लेकर आ रहा है भो मिजनी बार जब यहां आया था तो यमुना का पानी साथ दिन तक लाग था मोर कत तक तो रिये कोही नूर बड़ी मशक्कत से पाय जागा जीनने इसे नहीं मिलता तलवारे कीच लो इस बार हमें उसे रोकना होगा तो यह पारे ने हरा दिया ना पहर तहली क्या पूरा हिंदुस्तान आपका वो एक नाप की फोल लेकर आ रहा है तो हम कोई आपके घर पर हमला करें तो आप शक्त्रों के संक्या गिनोंगे या पर पूरी ताकत के साथ उसका सामना करोगे हम मराठों का सफाया करते के तो भेरा माले बंदू के आपके इस बार अबदाली को ऐसा सबक सिखाओ कि वो दोबारा हिंदुस्तान की तरफ देखने की हिंबत भी न करें मैं भी तुम्हार सब मुह इंपर जिरूंगे सुख में बीछे राऊंगी और दुख में आगया जाऊंगी कि अबदाली को भी पता लग जाए कि अभी तक धर्ती में वीर योद्ना खतम नहीं हो है अब हमारे बीच कोई दर्या नहीं अब हमारे बीच सर्फ पानीपत की यह रणभूमी है तू जोटे से जमीन के टुकड़े के लिए अपनी जान देने जा रहा है मैं इस धर्ती के मिट्टी के एक कड़ के लिए भी मरने को तैयार हूँ